मजिब्रा यटे केचें ताके आपना स्वगान दिये तभी मादवन दें शेख मजिबर पहुत थारो अनलत शादिन करो मजिब भायर पहुत देखो यार कितने मदलब उस टाइम में कितनी गैधरी याँ वहाँ पर कि आप ये देखो अनलत शादिन करो अससलाम अलेकूं कैसे हैं सब दोस्त आई होप आप सब ठीक होगे मज़े में होगे मैं हूं सिजाद और मैं हूं जणी और मैं हूं हसन और मैं हूं समान तो कैज आज इस वीडियो के उपर हम रेक्शन देने वाले हैं वो है जी बंगा बंदू शेख मजीबू रह्मान की साथ मार्च की हिस्टोरिक स्पीच है मेरे भाईयों ने पहले नहीं सुनी होगी और जानते भी नहीं होगे उस स्पीच में क्या हुआ था तो आपको ये स्पीच सुनकर पता लगेगा कि तब शेख मजीबू रह्मान के क्या ख्यालात थे और वो क्या चाहते थे मतलब कुछ मिस अंडरस्टेंडिंग्स हैं पाकिस्तानी लोगों में और जो किलियर हो जाएंगी मतलब कुछ लोग कहते हैं जी शेख मुझीबूिरे घ्मान जो थे रहे का पाकिस्तान तोड़ना चाहते थे आसर बिल्कुल भी नहीं है और यह स्पीच जो है यीध बताएगी की वह पाकिस्तान तोड़ना चाहते थे जो के जुड़ नहीं पाया, हो नहीं पाया जैसा वो चाहते थे, अगर वैसा हो जाता तो बेतर होता, लेकिन ये स्पीच आप लोगों को बताएगी के एक्चली हुआ क्या था, और जो भी था, पहले स्पीच सुनिगे माजे बैर पांध थानर, अमाज़ डेष तुमाज़ डेष पनलाच बानऩभ जड़ेष नदर डेष, बानऩभ जड़ेष, शदिन करो, फनलाच अप्लाच अटिन करो पमलाच डेष, शदिन करो, इनसे की इनसे, क sarà र्सारं पांड़ जड़ेष जेख मजीबु रह्मान सबी जाने निवं बोजेन आम्राम देर जिवान दिया चेश्टा कुरेची केंदु दुख्खेर भी सोय आज ठाका चट्ट ग्राम खुलनार आश्षाई रंकुरे अमार भये राकते रास्पपा रॉंजीते हे आज बांगलार आश्मुक्त चाये बांगलार मनुस बास्ते चाये बांगलार मनुस तराय आज तरहुदिकार चाये है तेजी बच्छ आखे ए ए हड्ज समय को पुल्त हए । टेजी बच्छ अेले करुन हो और आख पांड ला उत्च च्यरे बच्छ आख लीयर अख लीयर टेजी बच्छ आख मुंसो अनी आखन गद द्याख बच्छ आख लीयर भागला इडियर एदेशेर मनुशेर अक्त दियेर आत्पद अंगित करारी तिहास 1902 शाले अक्त दिया छी 1904 शाले इन बाचने जोय लाप कोरे वामरा गोदिते बुष्ते पारी नाई 1908 शाले आयुब खान मासरलाद जारी कोरे 1906 शाले साइद अंदूले साथोय जूने आमार छेले देली गुलीकारी हात्त करा है 1906 शाले आंदूले आयुब खाने पातल हार पोरे जाकन लहीयकांच थारकानिले तिनी बोलें देशे साशन्तंद ढड़ें गनतंद ढड़ें आमराम्मनीनिलाम तार पोरे अने कितिहा शोयेगालो निर बाचोन होलो आपना जानेन दोश की आमा देर आज के तिनी आमी पेसिरेहिया कान शावेश्टोंगे दागा कोरेची आपना जानेन अला बलोचुना कोरेची आमी पाकसुद बांगलार रोए पाकिस्तनेर मेजोरी पार्डील नेताही जबे ताके अनुरोद कोर्लाम पुनालोई फेबुरु आरी तारीके आपनी जात्रियो परिशोदेर अधिवेशंद देन तिनी आमार कथा राकलेन तिनी राकलेन बुट्टु शायबेन कथा तिनी बॉल्लेन पुटम शब्ताय मास माशे हबे तिनी माने निलेन आमरा बॉल्लाम ठीकाची आमरा असेम्बली ते बोष बो आमरा आलो चलो चुना कोर बो आमी बॉल्लाम बख्ती दार मद्धे असेम्बली मद दालो चुना कोर बो आमोन के में बर्जंत बोलां, जो दिक्यो नेज्ज कोथा बोले, आमरा स्वांखाय बेशी होले, एक जोन्ज दियोशे हाए, ता नेज्ज कोथा आमरा मेने नेवो, आशुन होशी, आमरा लपकुरे शाशुन तन्तो तो एर कोली, तिने बोलें पोष्चिम पाकिस्तान एर मे आचिम जोन्तो दुकार जोर कोले बंदो करा होबे, तार परोजुद करा आशे तके सन्नाचार करा होबे, हमे बलाब आसेम्बली चोल बे, तार परे वडाद एक तरिके आसेम्बली बंदो करे दाव होलो, की पेला मामना जामार प्वायशाद ये आस्ट्रो किने ची बई देशकर शुटत्र आक्मांतों के देशकर O visionary je now, ॉ आँसर और वडे, हॉ आखे आसेट आसेट वडाभुहर हुच्छे, अमार द सेएर गलिव तुक्हिं ये अस्क्र भुष्ट κάर प्णों करो ये वस्फरा होबे, आमर आपकिस्तरे तार परे उनी बोलें जिए हमान नामे बुलेचे नामी नेकी बुले चिकार करेची जे दोशो इतारीके राउंटबल कान्फरेंस हावी आमी उना के एक ता बुले दुबार चाहे आमी तके ता बुली नाई तेलीफोने आमा सोंगे तार कथा हुए ताके आमी बुले चिरा म जनाव यह खांशय आपनी पाकिस्तानेर पेसिदेन्ट देखे जान, ढाकाय आशेन की भावे अमार गोरीवेरुपोरे, अमार बऑंगलार मानुसेर अभभिःरुपोरे गुली करा हुए छे कि करे अमार मायर कोल खाली करा वे छे, कि करे मानुस के हत्तका वे छे, आपनी आशून, देखून, बिचार करून, तार परे आपनी ठीक करून, आमी एई कथा बोले छिरां। आमार हुआत सॉम्ने आपने सॉम्ने के yeterिता, नात foundations का थाफने जोषिये, आमार मतने काझन भेडान के हो, जो तोस्ते हो आमार वे भाइ़ दुना, आबोले भाझने सॉम्ने काती हिं मिल需要 इंस हो था नान आपना, प्रहंत सॉम्ने काती है, आमार मैद सॉम्ने काती है। अमार मुक्तिर संग्नाम, एबाले संग्नाम, अधिरतार संग्नाम पैरा आमार, बोचिस्तारिक एसेंब्ली कोल करेछे, रस्तेक दाग शुगायनाई अमी दास्तारिकेश पोले दियेची, जे वह श्वहिदेर अक्तिरुपर्दे पाणा दिये, आध्ति शिते मोजीबर हमान जोगदान करते पारे नाँ एसेंब्ली कोल करेछे नामार दाबी मान्त अवे प्रथम, मिल स्वामुरीक आएं, मास अल्लाव उड्रो करते हवे समस्तो शामुरीक बाहिनी लोगदेर बनाके फ्रोर्थम जावे ये भवे रत अगुर्देश आजे ताल ताल कृते हवे आर जान गोने ले पुसिनी द्रकाछे खमुतां घस्तां ताल कृते हवे जाल प्रब कि म हम्नों ये लोगाक म्नुट जो खंसाि । जिल निर पुर्ब जोन ये एफोचित खरो लोगा лю Catch झाल से आदेकार थाओा उड़ी मैर आमर, कमन आमर आमर बर बिस्ट बाचे? हाँ़ठार आचे अपी पुदार दिट शाइबान अचाइबा आमना ने रह प्षेल, बेर आमर अड़ी साइब आर जो दी एक्टा गुली चले आर जोदी आमान लोकर बर हत्ता कला होए, तुमादे रखाच्छ आमान रुरू रोई लो, बस्ते घरे घरे तुल्क गरे तोलो तुमादे जा किसु आशे ताही निये शत्तुरू नमगामन न कृत्ते होवे ये मों जीबोने तोले रस्ता घर जाजा आशे शोब किसु आमी जोदी हुकम देवार नाव परी तुम्रा बंग न कृदे देवे तुम्रा आमार भाई, तुम्रा बना के थाको क्यो तुमादेर किछु बोल बेना किन्तु आर आमार बुकर पर गुली चला बार चेश्टा कोरोना भालो हवे ना, साथ कोटी मानुष्के तबा राकते पार्वाना आम राजकोन मोट्टे सिगे छी, तकोन क्यो आमादे दुबाते पार्वेना जेपो चोंतोर आमार एई देशर मुक्ति ना होवे, खाजना टैक्स बंग करे देवा होलो, क्यो तुम्रा तबे मनुनोत कोच्छी आपनला आमादेर भाई, आपनला देशके एके बारे जहान ना में धम्शकरे दियानना जिबोने आरकोनो देन अपना देर मुक दखाते की हवे ना, जो दिया आमरा आशन्ति बुन्ण भवे, आमादेर भाई शला कोट्ते पारी, ता होले अंत बक्के भाई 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 शरे बासक्रा सुम्म बनाया आछे जहीं जुन्ण आपने ते अंड़त कोच्छी आमारे यहीं देशे आपनला मिरिटरी साषन चालाबार्चे स्टार कोरीबेनना दितियो कथा, प्रत्तेक ग्रामें, प्रत्तेक महलाय, प्रत्तेक इउनियाने, प्रत्तेक साब्रिमिशने, आवा मेदिगे नेत्तित्ते संग्राम परिशद गुरेतोलो, एबं तुमा देर जाकिछु आथे, ताइलिए प्रस्तु थागो मुने रगवा लख्तो जखनु दियेची, लख्तो आरोधबो एदेसेर मानुष्के मुक्तो कोने चालब इंशाल्ला एबादे संग्राम अमदेर मुक्तिन संग्राम एबादे संग्राम साधिलतर संग्राम यहां से अप्राम आराम इसेर जात्स संग्राम आम Körper के छूई राहें। दियेश संग्राम अमुक्ते चस़े आपार संग्राम् नेम ते संग्राम तो सुना ये थी स्पीच शेख मजीबूर रह्मान की और ये हिस्टोरिक स्पीच है साथ मार्च के हवाले से इसकी बहुत ऐहिमियत है और इसे स्पीच को बहुत ज्यादा जो है वह एप्रिशेट भी करें अब ये देखो कि बहुत से लोगों का ये मानना है ये शेख मजीब मैं जोंना को तोड़ना नहीं चाहते थे मादल पूनों ने मार्श्यलाज की बात की तो मार्श्यलाज जेवा अते रहें जब आप इंज्सीस करते इस इसे हों कर Оth tower कि सब्स्रेश मॉनिंसाफ है हमारे उपर ही अगर इनसाफ ना और हम झोंए घर में रह रहे हैं वस वक्त अगर बात करें न, सिक्स पॉइंट थे, शेख मुझीबूर रह्मान के, अगर उनको मान लिया जाता, उनमें से कुछ को, कुछ को भी मान لिया जाता, चार पांच को मान लिया जाता, अगर एक दो के साथ इकतिलाफ किया भी जा सकता था, लेकिन अगर उन सिसको मान लिया जाता है तो आज हलात कुछ और एक चीज ये भी थी कि आप देखो कि तब इस्ट पाकिस्तान था बंगला देश तो वहां से जो इंकम थी न वो लोग ज्यादा कमाते थे वेस्ट पाकिस्तान जो आई पाकिस्तान तो पैसा वहां से मूव होता था इदर और हमारा जो इसलामाबाद बना है एक बंगाली वो जब इदर आये ना वेस्ट पाकिस्तान में आये इसलामाबाद में तो उन्होंने का मुझे ना इसकी सड़कों से पटसन की खुश्बू आती है मतलब पटसन बहुत होता था बंगलादेश में वो इस्ट पाकिस्तान में तो उसने ये का कि मुझे यहां से ना पटसन की खुश्बू आती है कि मतलब कि वहां का जो पैसा है वो सारा लगा कर आपने इसलामाबाद तो कि नए सिटी उदर भेगती है हालांके उल्ट हो रहा था इस्ट पाकिस्तान का पैसा इधर आ रहा था और ये इसके स्टैटिक्स भी हैं सारे रिकॉर्ड भी मजूद है और सबसे बड़ी के जिन्दा मिसाल है इस वक्त कि वहां एर्निंग्स ज्यादा होती थी इस्ट पाकिस्तन ज्यादा खामया करताथा उसकी एक्जेम्प्ल यही है कि आज देख लो पाकिस्तान की केओन भी देख लो उनकी देख लो तो हो जो किदर पोँच गया है यही कारण है कि तब वो सचे थे वो सही कह रहे थे कि यहां हमारे साथ नहीं माना गया। कंट्री के तो इसे कर दिये यार देखो और बुटो साहब ओन्वर्ड उनका रेकॉर्ड है यार उन्होंने बोला जब एलेक्शन हुए शेख मजीबूर हमान ने पूरे तरीके से विक्टरी आसल कर ली पूरे तरीके से एलेक्शन जीत लिये तो बुटो ने नारा लगा दिय यार जी उदर तूम इदर हम तो तो टोटे यह नारा हुआ था ना के उदर तूम इदर हम जब बदा के हम हार गए हैं तो किसी भी तरीके से जो यहां के पॉलिटीशन थे तब के वो गवर्मन देना ही नहीं चाते थे उनको अगर तब दे दी जाती शेख मुझीबूर हमा इसल्कुल उन्होंने ना सिरफ पाकस्तान में वेस्ट में से भी सीटें ली थी और उनोंने पूरे तरीके से क्लीन स्कार ता लेता उनको गवर्मन देना बनती थी यद एक बंदा जीत गर सामने इतने सीट लेता रह उसको गवर्मन नहीं दी जाती तो फिर वह यह तो होना तो जो हुआ था और बहुत से लोगों में मिसंडरस्टेंडिंग्स अभी भी हैं और वो दूर होनी चाहिए लेकिन अब इन सब चीजों को मैं कहता हूं कि भूलना चाहिए हमें अब सारे जो दिल में रंजीश हैं और बिल्गों हम यही अब चाहते हैं कि दूसरे के साथ एक मां है उसके दो बेटे हैं इधर पाकिसान में वो अलग हो जाते हैं हर घर में हर घर की स्टोरी है फिर इसका मतलब यह तो नहीं हम खूनी रिष्टों से दूर हो जाते हैं खुशी गमी में एक दूसरे के साथ होते हैं लडाई भी होती है प्यार भी होता है सब चलता है लेकिन हम यही कहते हैं कि कमस कम पाकिस्तान और बंगलादेश के बीच म है यह बढ़नी चाहिए और दोनों के बीच में जो ट्रेड्स हैं उनके उपर जो है गुर्मार्ट को सोचना चाहिए तो यही था आज का वीडियो गाईस जो स्पीच थी उसके वाले से आज हमने बात की यह हिस्टोरिक स्पीच के बारे में कमड़ जरूर कीजिएगा अप जो सरक याल कुर बाय आला हाथ